नमस्ते दोस्तों ये जो मेरी तैयारी है ये मेरी कल की तैयारी कल बड़ सावितरी पूजा है पूजा के लिए जिन दिन चीजों की जरूरत होती है सबको मैंने पहले एक खटा एक जगा पे रख लिया है जाते वक मैं किसी भी चीज को भूलना जाओं जैसे पकवान, मिठाई, फल, फूल और एक बास की पंखे की भी जरूरत होती है उसे भी मैंने देखे यहां पे रख लिया है और साथ में एक लोटा पानी का भरा हुआ भी मुझे लेके जाना है घर के मंदेर के पहले मैंने पूजा कर लिया फिर मैं बाहर जाओंगी अज मैं येलो कलर के सिल्क साड़ी पहनने वाली हूँ इसके साथ मैं रेट कलर के ब्लाउज का कॉम्मिनेशन की हूँ साथ में पहनने वाली हूँ गोल्ड की जुएलरी तो मैंने सबको एकटा एक जगा रख लिया है ताकि पहनते वेक्ट चीजों को मुझे खोजना ना पड़े और इसके साथ मैचिंग करते हुए मुझे चूड़ी पहनना था तो उसे मैंने पहले से ही अपने हाथ में पहन के रख लिया है कुछ बुरतिय तैवार ऐसे होते है जहां आप जितना तयार हुए उतना कम है तो सबसे पहले साड़ी पहनने के पहले मैं अपने पैरों को रंग ले रही हूँ अलता से मुझे बहुत ही सिंपल डिजाइन आती है जो भी डिजाइन मुझे आती है उससे मैंने पैरों को कलर कर लिया अब आई पायल की बारी पायल देखिए मेरी साधी के टाइम की है बहुत भारी सी है पायल पहनते ही पैर की खुबसूर्टी कितनी अच्छी बढ़ गई अब आई सिंगार की बारी जो भी सिंगार मुझे करना था वह मैंने कर लिया अब देखिए मेरा फुल लुक आप देख लीजिए पैर में पायल मैंने सीधे पल्वे की साड़ी पहनी है चलिए उपर से आपको दिखा देती हूँ कि मैं कैसी लग रही हूँ मैं पूरी तरह के पास थोड़ी साफ सफाई देख ले रही हूँ कैसी है फिर उसके बाद पूजा करने बैठ जाओंगे मुझे कुछ पत्ते की ज़रुवत थी तो उसे मैंने उपर से तोड़ लिया है अभी ज्यादा लेट नहीं हुआ था सुबह के साड़े साथ ही बजे है धूप भी हल पत्ता विच्छा के मैंने जगह को साफ कर दिया फिर जो भी समान में लाई थी चड़ाने के लिए एक ही करके सब को चड़ाने लगी इसे पान सुपाड़ी अक्षद चना फल मिस्ठान एक ही करके मैं सभी चीजों को चड़ा दूंगे थोड़ा जल्दी पेड़ के पास प तो मैं थोड़ा जल्दी ही आ जाती हूँ इस टेम हवा भी अच्छी रहती है गर्मी भी थोड़ा कम लगती है बहुत ही आहराम से मैं सब कुछ करते जारी हूँ जो कुछ भी लाई थी एकदम सान्ती से चड़ाते जारी हूँ मैं चड़ा रही हूं बेलपत्र और मुझे में दिया वाइ जलाना है तो हवा काफी तेज है हवा इतनी तेज है कि दिया जलाना मेरे लिए मुस्कील है दिखें लौ कितनी ज्यादा हिल रही है पूजा खतम हुने तक लोज जलता रहे वही मेरे लिए काफी है साथ बर कच्चे धागे लपेटते हुए पेड की परिक्रमा की फिर हवा करते हुए भी साथ बर पेड की परिक्रमा कर रही हूं फिर पेड की गले लगूंगी वो भी कुछ पांस साथ बर करूंगी ये सब सब हो गया फिर एक छोटी सी कथा है सावित्री शत्यवान की वो मैं खुदी ने से बोल के सुन ली अब कुछ मंत्र बोलते हुए कुछ मिठाई पीछे फेक ना था उसे भी मैं फेक दी अब लॉट आई अपनी घर की तरफ आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा यदि अच्छा लगा तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू